चलिए ADVANCE MATHS के तहत एक ज्योमेट्री पोर्शन से ले रहे हैं। ज्योमेट्री, ज्यामिति। देखिए जो भी वीडियो हम दे रहे हैं ये सोच के दे रहे हैं कि जिस किसी एग्ज़ाम को आप फेस करें, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को, नौकरी से जुड़े हुए एग्ज़ाम को, तो उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो मेनली उस पर हम फोकस दे रहे हैं। कहने को तो ADVANCE MATHS बहुत बड़ा सेक्शन हो सकता है, कई सारे चैप्टर्स हो सकते हैं, लेकिन मेरे कंपटीशन में जो यूजफुल है उस पर हम डिस्कस करेंगे। झूठ मूठ का वैसा चैप्टर ना ले लें, क्लास ना कर लें जिसमें केवल ये लगे कि बहुत टफ है, जो कभी एग्जाम में नहीं आ रहा हो, तो उससे क्या लेना देना है। तो मेरा प्लानिंग, मेरा टारगेट है एग्जामिनेशन कैसे निकाल सकें। तो चलिए एक छोटा सा इसमें है टेंजेंट के रूप में स्पर्श रेखा। आमतौर पे देखा गया है एसएससी ग्रेजुएशन लेवल या इंटर लेवल में इससे एक क्वेश्चन रहते हैं। तो स्पर्श रेखा किसी सर्किल के तहत मेनली देखा गया है, एक सिंगल सर्किल हो या फिर डबल सर्किल हो। तो एक एक करके यदि सिंगल सर्किल हो, पहला पॉइंट्स एक ही वृत्त के तहत अनंत, इन्फिनाइट, अनंत स्पर्श रेखाएँ होते हैं, अनंत स्पर्श रेखाएँ होते हैं। देखिए इसको एग्जाम्पल के साथ साथ हम लोग चले फिगर बनाते चलते हैं। एक सर्किल हो गया, तो देखिए स्पर्श रेखा का मतलब यदि सेंटर से आप, यदि आप कहीं भी किसी पॉइंट्स को टच करते हैं और वहाँ पर एक लाइन खींच दीजिए, जैसे मान लीजिए खींच लिए, तो एक स्पर्श रेखा हो गया। लेकिन क्या एक ही हो सकता है ऐसा?
तो ये पॉइंट में आपने टच किया तो इस परिधि के तहत कितने पॉइंट्स हो सकते हैं, कितने बिंदु हो सकते हैं, तो अनंत हो सकते हैं। इसलिए ऐसी स्थिति में किसी सरकमफ्रेंस में, परिधि में जब अनंत बिंदु है तो उसको टच करते हुए अनंत लाइन खींचे जा सकते हैं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए हमें अब यहाँ से खींचना है, यहाँ से खींचना है, यहाँ को टच करते ही खींचना है, है ना। तो इसकी कमी थोड़ी है, अनंत हो गए, ठीक है। इस प्रकार के अनंत, तो आपसे यदि पूछ दिया जाए कि अनंत स्पर्श रेखाएँ किस कंडीशन में होते हैं, तो क्या कहेंगे, एक ही वृत्त के तहत होते हैं। क्लियर। अब एक एक करके बात करते हैं। जब दो वृत्त रहे तब क्या होगा, तो उसमें एक स्पर्श रेखा भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है। तो ये कब ऐसा हो सकता है, तो नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। दो वृत्तों के तहत, सेकेंड पॉइंट, दो वृत्तों के तहत अब इस पे कई सारा बातें हो जाएगी। दो वृत्त है तो क्या वे दोनों आपस में टच कर रहे हैं, टच कर भी रहे हैं तो क्या बाहर से टच कर रहे हैं या अंदर से टच कर रहे हैं, इन्वॉल्व है या सेपरेट है, इस पे भी निर्भर करता है। तो एक एक करके करते हैं। जब दो वृत्त एक दूसरे के अंतर्गत हो, इन्वॉल्व हो, यानी एक बड़ा सा वृत्त है उसमें एक छोटा सा वृत्त हो, और वे दोनों आपस में टच नहीं करें, तब तो उन दोनों से एक भी स्पर्श रेखा नहीं होगी। तो चलिए पहला पॉइंट्स लिखते हैं। जब दोनों वृत्त एक दूसरे के अंतर्गत हो, एक दूसरे के अंतर्गत हो, समाहित हो, इन्वॉल्व हो, अंतर्गत हो यानी इन्वॉल्व हो, तथा वे दोनों आपस में स्पर्श न करें, आपस में स्पर्श न करें तो एक भी स्पर्श रेखाएँ नहीं होंगी। तो एक भी स्पर्श रेखा, एक भी स्पर्श रेखा नहीं होगा।
ठीक है, यानी जीरो, एक भी नहीं हुआ, नहीं जीरो, एक भी स्पर्श रेखा नहीं हुआ। तो चलिए इस थीम को लेके चलिए, दोनों वृत्त एक दूसरे के अंतर्गत हो और आपस में स्पर्श न करे, यानी फिगर यदि बनाएंगे तो एक वृत्त ये हो गया बड़ा सा, एक हो गया छोटा, है ना। तो एक भी दोनों में आप देखिए कहीं कंसर्निंग है नहीं है, तो इन दोनों के कारण कोई भी एक स्पर्श रेखा नहीं बनेगा। यानी एक ही स्पर्श का मतलब एक ही पॉइंट्स पे दोनों टच करें, तो यहाँ पे कोई टच ही नहीं कर रहा है दोनों वृत्त, और तो एक रेखा कैसे खींचिएगा, बाहर से तो हो सकता है लेकिन अंदर में तो एक ही रेखा कैसे खींचिएगा, बाहर ना खींचना है रेखा, अंदर में थोड़ी खींचना है, ये तो नहीं बन पाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, अब देखिए इसी का सेकेंड पॉइंट लिखिए। जब दोनों वृत्त एक दूसरे के अंतर्गत हो तथा आपस में स्पर्श करता हो, एक दूसरे के, एक दूसरे के अंतर्गत हो और किसी एक ही बिंदु पर स्पर्श करता हो। अब दो वृत्त है तो दोनों एक दूसरे का पूरा पैक नहीं है कि सभी पूरे के पूरे उतना ही एरिया को कवर करे, वो नहीं, एक बड़ा है तो एक छोटा वृत्त है, ये कहने का मतलब, तब तो अंतर्गत हुआ, अंतर्गत हो और वे दोनों एक ही बिंदु, एक ही बिंदु, एक ही पॉइंट्स पर स्पर्श करें, पर स्पर्श करें तो एक ही स्पर्श रेखा होगा, एक ही स्पर्श रेखा, एक ही टेंजेंट, एक ही स्पर्श रेखा होगा, है ना। चलें फिगर बना लेते हैं। देखिए एक बड़ा सर्किल हो गया और इसी में एक छोटा सा सर्किल जो एक ही पॉइंट्स पे टच कर रहा हो, है ना, ये हो गया, दो सर्किल हो गया। तो ये जो पॉइंट है एक ही पॉइंट्स पे, तो एक ही इसमें लाइन खींचे जा सकते हैं, ठीक है ना, तो एक स्पर्श रेखा हो गया।
ठीक है, तो चलिए हम लोग पढ़ लिए, इन्फिनाइट में पढ़ लिए, जीरो की बात हो गई, एक की बात हो गई। अब दो स्पर्श रेखा की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, दो स्पर्श रेखा जब होगा अब तो वृत्त एक दूसरे को फुल्ली नहीं, पार्शियली इन्वॉल्व हो, है ना, पार्शियली इन्वॉल्व होगा तब दो स्पर्श रेखा बन जाएंगे। ठीक है, लिखिए, दो वृत्त एक दूसरे को अंशतः, पार्शियली, अंशतः, पार्टली भी बोल, पार्शियली या पार्टली लिख सकते हैं, अंशतः समावेशित हो, इन्वॉल्व हो, समावेशित हो तो दो स्पर्श रेखा, दो स्पर्श रेखाएं बनेंगे। जैसे इसका फिगर देखिए, एक वृत्त हो गया और एक दूसरा वृत्त हो गया बाहर, लेकिन पार्शियली इन्वॉल्व है दोनों में, तो इन दोनों से दो स्पर्श रेखाएं बनेंगे। जैसे मान लीजिए कि एक पॉइंट से यहाँ पे एक पॉइंट टच करे, ठीक है, एक रेखा आप इन दोनों को टच करते हुए जाइए और एक इधर से बना लीजिए नीचे से, ठीक है, तो दो स्पर्श रेखाएं हो गई। जैसे मान लीजिए कि एक हो गया ए बी एक रेखा, तो दूसरा हो गया सी डी, दो स्पर्श रेखाएं बन गई। चलिए दो पे बात हो गई, अब तीन पे आते हैं। कई स्टूडेंट्स ने हमें सुझाव दिया या फिर हमसे ही उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि सर ADVANCE MATHS का भी कुछ वीडियो दे दीजिए। तो इसके पहले हमने एक वीडियो दिया था ADVANCE MATHS से ही कंसर्निंग, जिसमें number of linings and number of angles वो डिफाइन करने के लिए दिया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लाइन एंड एंगल से भी ये क्वेश्चन आते रहे हैं और अभी जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं टेंजेंट से, इससे भी ये क्वेश्चन आते रहे हैं। तो मेरी कोशिश है जो टू दी पॉइंट्स इस नज़रिए से क्वेश्चन को डील करें जो हमारे कंपटीशन में काम आ सके। अब वैसे क्वेश्चन का बकवास करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ज़्यादा काबिल बन ले और वो किसी काम के लायक नहीं हो तो उससे कोई लेना देना नहीं। जिस वीडियो को हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ जुड़े हुए हैं, वो प्रतियोगिता परीक्षा से जो जॉब्स ओरिएंटेड है उससे कंपटीशन को फेस कर रहे हैं, ना कि हम ज्योमेट्री का वो पोर्शन ले लें जो आईआईटी की ज़रूरत हो। तो हम आईआईटी का वीडियो नहीं बना रहे हैं, हम वैसे कंपटीशन जो एसएससी से हो, रेलवे से हो, यूपीएससी से हो, स्टेट गवर्नमेंट के जो जॉब्स हैं उनसे हो, बैंकिंग सेक्टर के हो, जॉब से जुड़ा हुआ, और बहुत सारे एंट्रेंस एग्जामिनेशन जैसे एमबीए के लिए दे रहे हैं आप, उसमें भी ज़रूरत पड़ेगी, जुडिशियली का दे रहे हैं जॉब, उसमें भी ज़रूरत पड़ेगी, वगैरह वगैरह, बीएड दे रहे हैं, टीचर ट्रेनिंग का दे रहे हैं, वगैरह वगैरह। बहुत सारी एग्जाम है जिसमें रीजनिंग और मैथ का होना ही होना है, जीके होना है, तो उसी से कंसर्निंग हम वीडियो दे रहे हैं। ठीक है, तो चलिए दो पे बात हो गई। अब नेक्स्ट आइए, जब दो वृत्त एक ही बिंदु पर, एक ही बिंदु पर बाहरी ओर से परिवृत्त के रूप में है ना, बाहरी, बाहरी ओर से स्पर्श करता हो तो कुल तीन स्पर्श रेखाएँ बनेंगे, तीन स्पर्श रेखाएँ बनेंगे, बनेंगे।
देखिए इसको फिगर से समझा लें। दो वृत्त हो गया और बाहर से है किसी एक ही पॉइंट्स को टच कर रहा है ना, दो वृत्त बना लिए। तो देखिए जैसे पीछे पॉइंट्स में लिए कि दो ही स्पर्श रेखा तो इंटरनली था तब, लेकिन एक यहाँ पर एक्स्ट्रा भी तो हो गया जो स्पर्श किया ये वाला, तो एक और भी बन गया, और दो जो पहले बनाए थे उसके अनुसार से दो और हो गया। देख रहे हैं ना, तीन बन गया ना स्पर्श रेखाएँ, यानी एक यदि ए बी है, दूसरा सी डी है, और एक और तीसरा हो गया ई एफ मान लीजिए। ठीक है, तीन स्पर्श रेखाएँ हो गए। आप सभी जो भी मेरे वीडियोस को देख रहे हैं उनसे मेरा सुझाव होगा, आग्रह होगा कि आप पूरे वीडियो को देखिए। कोई ज़रूरी नहीं कि जो आप इसमें से पार्शियली देख लिए, छोटा सा देख लिए व्यूज़ और छोड़ दिए और आप कोई कंपटीशन फेस कर रहे हैं तो हो सकता है कि अंतिम अंतिम तक देख लेते तो पूरा सॉल्व करके आते, और अधूरा देख लीजिएगा ना तो और किसी काम का नहीं है। तो देखिए, तो पूरा वीडियो देखिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए एवं अपने साथियों में भी कहिए कि उन्हें सब्सक्राइब करें ताकि आप तक वीडियो मेरा जा सके। चलते हैं लास्ट पॉइंट इसका, जब दो वृत्त बाहर की ओर हो और आपस में कहीं स्पर्श नहीं करता हो, तो देखिए बाहर का मतलब ये नहीं हुआ कि बहुत ज़्यादा दूरी पे हो, सो बात नहीं है, एक ही स्पेस में हो, एक ही पेपर शीट में हो, एक ही पेज पर हो, तो वैसी स्थिति में चार स्पर्श रेखाएं होंगे। यानी जब दो वृत्त आसपास हो लेकिन आपस में स्पर्श न करता हो, आपस में स्पर्श नहीं करता हो, तो इन दोनों वृत्त से चार स्पर्श रेखाएँ बनेंगे।
ठीक है, देखिए इसको फिगर के अनुसार से दो वृत्त ले लिया आपने आसपास में ही, लेकिन स्पर्श नहीं कर रहा है। तो जैसे अभी आपने ये दो फिगर ऑलरेडी दो के लिए बनाए थे, दो स्पर्श रेखा के लिए, है ना, जैसे ए बी और सी डी आपने दो बना लिए, ये तो दो हो ही गए, लेकिन दो और बनेंगे, डायगोनली बनाइए। जैसे ये इस पॉइंट को हम इस पॉइंट से टच करा दिए, मान लीजिए एक और बन गया, और इसी तरह से इसको कर लीजिए डायगोनली, सॉरी, ठीक है, दो स्ट्रेट लाइन में हो गया और दो डायगोनली हो गया। ई एफ जी एच मान लिए, चार हो गया, इसमें स्पर्श रेखा है। ठीक है, तो आज टेंजेंट पे हम लोग डिस्कस कर लिए इस वीडियो से। ये मान के चलिए पिछले क्लास में जिस तरह से लाइन्स एंगल से एक क्वेश्चन निश्चित रूप से रहेगा, उसी तरह टेंजेंट से भी एक क्वेश्चन रहेगा। तो जो भी हम वीडियो दे रहे हैं उसमें हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ पढ़ने के लिए दे रहे हैं, ये नहीं कि फोकसबाजी कर देने से होगा। ठीक है, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज में फिर। काइंडली आप सभी, यदि आपने मेरा यूट्यूब लाइव क्लास नहीं कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए करने का, अदरवाइज उसका वीडियो भी ज़रूर देख लीजिए, वहाँ डिटेल में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं हर टॉपिक्स पे। Thank you.